तो यहाँ पे chat gpt में हमें कुछ नए Features देखने को मिले हैं, तो उन Features के बारे में आज की वीडियो में बात करेंगे। तो अगर आपने हमारे चैनल पे तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं शशांत और आप देख रहे हैं Tech Saoshyant। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं chat gpt को ओपन कर देता हूँ। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे बॉटम में हमें चेंज देखने को मिलता है। तो यहाँ पे तीन नए ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, कैमरा का, फोटोज़ का और यहाँ पे फोल्डर्स का। तो यहाँ पे अब आप किसी भी फ़ोटो को अपलोड कर सकते हैं chat gpt में। जैसे कि मैंने यहाँ पे ये फ़ोटो अपलोड किया और मैं चाहता हूँ कि ये सॉल्व करे इसे, तो यहाँ पे प्रॉम्प्ट देने के बाद देख सकते हैं ये फ़ोटो के ज़रिए भी सॉल्व कर सकता है। इसके अलावा यहाँ पे आप चाहे तो फ़ोटो से किसी भी टेक्स्ट को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं या किसी भी बुक को समराइज़ करना चाहे तो अपलोड करके यहाँ पे समराइज़ भी करा सकते हैं। इसके अलावा देख सकते हैं यहाँ पे आप लाइव चीज़ें भी आप देख सकते हैं। तो जैसे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे लाइव स्पोर्ट्स मांगा है, तो यहाँ पे अब ये सर्च करता है वेब पे, लाइव सर्च करके मैं लाइव रिजल्ट्स यहाँ पे शो करता है। और अब इसके पास सारे के सारे इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि पहले आप देखते थे कि ये 2020 के आगे का कुछ नहीं बता पाता था, उसके पहले की इन्फॉर्मेशन इसके पास थी, पर अभी यहाँ पे करंट इन्फॉर्मेशन को भी शो करता है, जो कि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो हमें chat gpt में रीड अलाउड का भी फीचर देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी कमाल का फीचर है। आप इसे ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे प्रॉम्प्ट्स को जनरेट करने के लिए chat gpt यहाँ पे GPT 4o को यूज़ कर रहा है, ना कि GPT 3.5 को। तो ये जो GPT 4o है वो लेटेस्ट है, जो कि काफ़ी सारे Features के साथ आता है। इसके अलावा जो आपको चेंज देखने को मिलेगा वो यहाँ पे वॉइस वाले सेक्शन में, तो देख सकते हैं यहाँ पे न्यू वॉइस मॉडल्स आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा आप ट्रांसलेट कर सकते हैं किसी भी चीज़ को, जैसे कि आप चाहे तो इंग्लिश टू हिंदी कर सकते हैं या फिर आप इससे हिंदी में ही बात कर सकते हैं। तो यहाँ पे अच्छी खासी ट्रांसलेशन आपको देखने को मिल जाती है। तो ये वाला फीचर भी मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। और यहाँ पे हमें प्रॉम्प्ट्स के लिमिट देखने को मिलते हैं, जैसे कि देख लीजिए मैंने यहाँ पे फ़ाइल अपलोड किया तो मैंने कई बार अपलोड कर दिया, यहाँ पे नहीं जा रहा है क्योंकि इसके लिमिट्स हैं, क्योंकि हम यहाँ पे हद से ज़्यादा फाइल्स को अपलोड नहीं कर सकते। अगर आपको ज़्यादा फाइल्स अपलोड करने हैं तो यहाँ पे आपको GPT प्लस लेना पड़ेगा, इस बात का याद रखिएगा। पर यहाँ पे आप टेक्स्ट प्रॉम्प्ट को अभी भी दे सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और यहाँ पे अगर आप सेटिंग्स में देखेंगे तो यहाँ पे हमें एक नया फीचर देखने को मिलता है बैकग्राउंड कन्वर्सेशन का। तो यहाँ पे अगर आप chat gpt से कोई कन्वर्सेशन कर रहे हैं और आपने इस ऐप को कट कर दिया तो देख सकते हैं यहाँ पे अभी भी ये कन्वर्सेशन चालू रहेगा, तो ये बैकग्राउंड में रन कर सकता है। आप इससे अभी भी सवाल जवाब कर सकते हो और आपको ये रिप्लाई भी करेगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे चेंजेस हमें देखने को मिले हैं नए chat gpt में, और ये chat GPT 4o के मॉडल पे रन कर रहा है, जो कि बहुत सारे कैपेबिलिटीज़ के साथ आता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। आप इसे ट्राई करिए, यूज़ करिए और आपका जो काम रहेगा पहले से ज़्यादा अच्छे से करेगा, क्योंकि यहाँ पे आपको फास्टर स्पीड मिलेगा और यहाँ पे आप फाइल्स को भी अपलोड कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो दोस्तों आज के वीडियो से इतना ही। आपको वीडियो पसंद आई हो, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसी साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दीजिए ताकि आपको मिलते रहे ऐसे अमेजिंग वीडियोस के नोटिफिकेशंस। और मुझे नीचे कमेंट बताइए आपको कौन सा फीचर सबसे ज़्यादा पसंद आया।